हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। अब जैसा कि 2021 SBI PO का भी फाइनल रिजल्ट आउट हो गया था, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का सिलेक्शन भी हो गया उसमें। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स 2022 के notification का इंतज़ार कर रहे हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का फोकस SBI के notification पर है। तो SBI PO के notification की बात करें तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को अपडेट मिल गई होगी आकाश सर के द्वारा। जिनको नहीं पता है तो SBI PO 2022 का notification एक्सपेक्टेड है सितंबर के महीने में, प्री एग्ज़ाम एक्सपेक्टेड है नवंबर में और मेंस एग्ज़ाम दिसंबर में एक्सपेक्टेड है। अब सितंबर के महीने में notification देखने को मिलेगा, मतलब कि उसके पहले आप काफ़ी सारे एग्ज़ाम दे चुके होंगे और आपकी तैयारी भी कंटिन्यू रहेगी। अब SBI Clerk के notification की बात करें तो एक्सपेक्टेड है अप्रैल लास्ट या फिर मई के महीने में आपको ये notification देखने को मिल सकता है। मतलब कि आरआरबी के पहले आपको SBI का ही notification और एग्ज़ाम देखने को मिलेगा। तो जो SBI पर फोकस कर रहे हैं या आने वाले 2022 के एग्ज़ाम पर फोकस कर रहे हैं तो दोस्तों अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें। क्वांट और रीजनिंग की प्री प्लस मेंस दोनों लेवल की तैयारी और प्रैक्टिस करते रहें। जीए की बात करें तो डेली की करंट अफेयर्स तैयार करें, क्योंकि लास्ट टाइम पर उस लेवल की तैयारी जीए की नहीं हो पाती है, इसलिए हर दिन की करंट अफेयर्स आप तैयार करें। मॉक टेस्ट आपको कंटिन्यू लगाना है और स्मार्ट कीड़ा पर आपको प्री प्लस मेंस दोनों अच्छे लेवल के मॉक टेस्ट आपको स्मार्ट कीड़ा पर देखने को मिल जाते हैं। तो जिनके पास भी स्मार्ट कीड़ा का मॉक टेस्ट नहीं है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कम्युनिटी पोस्ट पर मिल जाएगी। जाकर आप कोड यूज़ करेंगे PM10 तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो मॉक टेस्ट लेकर आप अभी से SBI Clerk के लिए मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट कर दीजिए। बाकी कल काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने ESIC UDC का एग्ज़ाम दिया है, तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि कल किस शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम था और कितने आपके अटैम्प्ट हुए हैं। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।